समस्कार दोस्तों अब आप लोग को स्वागत है ग्रैंड लेग गरोब पे दोस्तों अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और यहां पर टेलिग्रम चैनल पर अगर जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन या कॉमेंट से जुड़ी है मैं कोई भी पेड या प्राइम टीम नहीं देता अगर मेरे नाम से कोई आपसे पैसा ले रहा है तो बिल्कुल पैसा देने के जरूरत नहीं है और पैसा देने से पहले देख लो कि यूपी आई जो पेमेंट कर रहे हो वहाँ पर नाम क्या है फिर भी अगर कन्फ्यूजन है मेरे को इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो मैं कोई भी पेड या प्राइम टीम नहीं देता ना कभी दिया है ना कभी दूंगा तो चलोगई स्वरू करते हैं यह वीडियो बनाने जा रहे हैं जो कि हर्दिक भाव खाव हुथ आम आ हमें सामने आने वाले लूद का फर्स मैच के उपर ये वीडियो बनाने जा रहे हैं तो पहले थोड़ा सा स्टाइट की बात कर लेते हैं उसके बाद टीम कॉमिनेशन के उपर बात करेंगे तो लेट स्टार्ट एंड हां बहुत सारे लोग सुनना चाहते हैं इस रियल या बिग मैच तो चलिए पहले अगर तो नहीं होता तो वीडियो साइब नहीं हो पाता तो प्रुबबेल जो प्लेइंग 11 है वो है सुमन गिल वेट को नीचे रखा है इसका एक रिजन है इनका बैटिंग ओडर थोड़ा सा देख लेना पड़ेगा कि क्या बैटिंग ओडर है वैसे सुमन गिल रिदिमन स चाहिए इस मैच में तो खेलना चाहिए लास्टियर काफी बढ़िया पर्फोर्मेंस किया था उन्होंने एवन सी एसके के एगेंस्ट एक मैच उन्होंने खुद जिताया था 67 रन करके देन आपके पास है केन विलियम संदेटली खेलेंगे मेरा पसंदेदा प्लेयर है में सब्सक्राइब में रखोंगा अर्दिक पांडिया थोड़ा नीचे खेलेंगे और अगर विकेंड नहीं जाता है तो प्रोमोट होंगे सब्सक्राइब यहां पर एक बंदा है जो खेल सकता है वह बाद में बताते हैं यहां जो है रितुराज गाइकवार कॉन्वे के साथ करना चाहिए यह साइब लेफ और राइट कॉमिनिशन बरकरार रखने के कुशिश करेंगे यह बारे में फिर से बात करेंगे लेकिन पहले थोड़ा सा बात कर लेते हैं यहां पे जो आईपिल के मैंचे हुआ है वही हम लोग देख रहे हैं क्योंकि लोग ही है तो यह यहां पर 18 मैच जो खेला हो गया है वहां पर 8 मैच बाटिंग फरस्स और बैटिंग सेगें में 10 मैच जीता है ठीक है मैचे जोन वीनिंग टॉस जिनों ने टॉस जीता मैच जीता 50% यहां से बहुत ज्यादा हम लोग नहीं सोच सकते कि क्या हो सकता है यहां पर संचुरी लगा है यहां पर आपको जो है इस्ट मिनिंग और एंवरेंज 160 170 मान के चलो 170 अच्छा खासा स्कूर है वो क्यूं है मैं आप लोग को बाद में फिर से समझा दूंगा तेन आपके पास यहां पर एक एक करके CS का जो है वो रेकॉर्ड्ड दिखा देते हैं थोड़ा चोटा कर लेते हैं यहां पर दूनों साइट पर आप देख सकते हो बहुत जादा यह है यहां पर डिसकस करने वाली नहीं है गायक वाड दो मैच किला है दोनों मेरं समारे हैं लेकिन फिर भी क में होंगे अच्छा मौका मिलेगा अच्छा कर देंगा रायडू जो है कितना बढ़िया करेंगे स्विसली इनिशियल मैचेज में थोड़ा सा डाउट है किवं दूबे यहां पे जो है आपका एक सब्सेट्यूट प्लेयर का जो रूल है वहां पे जाके थोड़ा सा सिर्धिवान सहा का सेकेंड इनिंग में काफी बढ़िया रेकॉर्ड है और 67 उन्होंने लास्ट यरी खेला है तो वह याद रखेगा और कीपिंग कॉन करते हैं वह थोड़ा सा देख लेना पड़ेगा जो है अगें बैटिंग सेकेंड में फिर भी थोड़ा सा रन है बैट में जो है आपका उसे साब से खास नहीं है 25 के अच्पास है 25 26 ही होगा जो भी है यहां इनको लेकर डिसकस करके बहुत जादा फायदा नहीं है किलर मिलर अब लेवल नहीं है तेवर्ट यह जो है कितने बूलर खेल रहे हैं वह थोड़ा सा देखना पड़ेगा और इनको मत जाके यह आटोमेटिक होंगे नहीं तो मतलब आटोमेटिक भी नहीं होंगे राशीद खान आपको रखना ही पड़ेगा अलजबरी जोजेव समी इनको लेकर थोड़ा से डिसकस करते हैं बाद में अगें शाय किशोर ठीक टाक है डाल नहीं कहलेंगे यहां पर एम चौधर या नहीं ओवरल मतलब कॉबिनेशन देखे पता चलेगा टीम कॉबिनेशन देखे तुसर देशपंडे का खेलने का चांसे है तो अन्नोन प्लेयर है बट डोमेस्टिक में मैं तुसर देशपंडे को लेता हूं यहां पर जो है साही सुधरसन अगर खेलते हैं यहां बगर बहुत ज़्यादा कुछ बोलने वाला नहीं है रिकॉर्ट की बात बहुत ज़्यादा करके फायदा नहीं है तेन आपको जो अन्नोन प्लेयर से एस सिंग जो है आपको खेलते हुए दिखेंगे बोलिंग फोर्स में एक अधा विकेट भी चटका सकते हैं मंगाला आम जब बाद में खेलेंगे तो अच्छा का सा मतलब से लिकेट लेने के चांसे पती दना जब अगर खेलते तब देखा जाएगा ठीक है अच्छा का सा ऑक्ष्ण है अगर खेलेंगे अब देखेंगे यहां पर आपको जो प्लेयर मैच अप में भी बहुत खास कुछ नहीं मि पांदिया एक तेक भार और यहां पर रशीद स्कु है इक बार हो चुके है फ्यर्म एगर शेल्प करेंडेंगे पांदिया इस्था सिंसरा आपे जार्धाष यहां जाके चलते हैं गुजरात के तरफ को जो श्रम हो यहां पर गिल्भाव का जो है दो बार चाहर ने इनको इनका विकेड लिया है पांडिया एक मिलर एक बार आउट हुआ है चाहर के एक स्टोक्स बोलिंग साइद नहीं करेंगे अगर बोलिंग करते हैं तो बढ़िया बात है लेकिन फर्स्ट मेर में हम लोग रिस्क नहीं ले दो बार आउट कर चुके हैं यहां पर जड़ु ने सहा को दो बार विलियंस एक बार विलियंस ने काफी अच्छा रन मारे हैं पर बहुत खास नहीं है संट्नर के अगेंस्ट वह ODI मेंट ट्वेट इंट में खास नहीं है मिलर दो बार खेलेंगे नहीं बट यहां पे वेड का जो है वो एक बार आउट हो चुका है बट यहीं है बहुत खाज आपको मिलेगा नहीं यह वाला सेक्षन एड किया है जो की विकेड कैसे लिया गया है तो यहां पे आप देख सकते हो जोजेप का जो है बोल्ड है 32 ए 8% और 62 परसेंट है कोट बिहाइंड वही शमी का 25 परसेंट है बोल्ड एंड कोट बिहाइंड है 65 परसेंट साइक शूर पांडिया का 10 परसेंट बोल्ड और LVW का अगर पॉइंट अगर आप लोग देखना चाहते हो तो यहां पे किलर मिलर जोजेप का काफी अच्छा है दे यहां पे समी का ठीक ठीक है यहां पे अगर देखा जाए चाहर का 18 परसेंट है बोल्ड एंड जडिजा का 25 परसेंट थिकसना का 30 परसेंट स्टोक्स के 25 परसेंट होगा यह गलती से यहां पे आपको मुईनली 25 परसेंट मुकेस का 18 संटनार 15 तो यह है याद रखिएगा अब इस ग्राउंड के बारे में जो कि बाद में भी मैं एक और शीट दिखाने जा रहा हूं यहां पे बहुत जादा हाई स्कोरिंग नहीं है पर फिर भी ठीक टाक स्कोरिंग हो जाता है इस बांद मेरे को थोड़ा सा अलग लग रहा है वह बाद में इस करता हैं यहां पे कौन सा पर्टीगूलर बॉललर के एकन स्ट्रंगल है वह थोड़ा सा दिखा देते आं आपशे सकते हो यहां पर कॉनवे का जो सबसे अगर खराब नंबर्स देखा जाए तो वह है राइटम फास्ट बोलर के एकंस है 6.3 पर यह हमेशा होगा नहीं पाकी अल्मोस सारे अच्छे हैं काई कॉर्ट का जो है अल्मोस सारे अच्छे है राइटम लेक ब्रेक के एकंस 34 का है और लेफ्टम मीडियम फास्ट बोलर के एकंस 17.2 का है बट हां अल्राउंडर वैल्यू है पर यह से एक बदेख लेना आपके पास जो है स्टोक्स का अगर देखेंगे तो लेफ्टम चाइनमें के किसका है लेफ्टम फास्ट बोलर के एकंस दो ही इनिंग है 14 का है राइटम लेक ब्रेक के अगेंस्ट काफी जाद इनिंग खे देखोगे मतलब स्बीनर का देखोगे तो वहां पर नंबर काफी जादा खराब है राइडू का अगर देखा जाए तो बहुत नंबर खराब बहुत जादा नंबर है वह है लेफ्टम फास्ट यहां पर चाइनमें के अगेंस्ट बाकी सब कुछ ठीक है बट रहाने इनका इनको नंबर है काफी जादा ठीक नहीं है दन गिल का जो देखेंगे पीस है राइटम फर्स तो इनिशियल ओवर में अगर जाते हैं तो याद रखेगा या तो लेक ब्रेक बोलर के लिए बहुत जादा खराब नंबर है यहां पर शाहा का जो है नॉर्मल इनका खरा सब्सक्राइब है 17 का है यहां पर यह कौन भाई सब्सक्राइब है तो चलो यह यह मतलब अभी जो है सबसे ज्यादा खराब नंबर जो है वह है यह तो मतलब और्टोरक्स के एंस इनका 26 का है लेपर मिडियम के 25 है मिलर का देखके फाइदा नहीं है फिर भी देख लो सब्सक्राइब को बहुत सब्सक्राइब का तो यह यह जो काम है यह काम है हमारा विकास पूरूस का काफी अच्छा काम है देख सकते हो यहां पर आपको जो है यह दिखाते हैं बाद में यहां से देख लोगे तो यहां से चलो अमिदावाद का देखो बैटिंग फॉर्स का 166 तेरा मैच कर लिया है इन्होंने और बैटिंग सेकंड का 168 कि अवरेज रन पर बॉल वो है एक से चयोब तक 1.17 और सबसे ज्यादा होता है मिदल अबर मतलब 17 से 20 तक 1.81 अल्मोस्ट टू रन पर वाल यहां पर रन पनाते हैं वहीं सेकंड इनिंग में 1.67 और यहां पर सेकंड इनिंग में यह वाला जो है 1.38 जो है रंस पर बॉल होता ह है वहीं यहां पर अगर आप देखोगे विकेट लॉस्ट अगर देखोगे तो वह एक से 6 ओवर के बीच में बोलिंग फर्स करते हुए 1.4 और 1.3 का एवरेज है वहीं मिडल अबर में 2.9 और 2.6 तो मिडल ओवर में यहां पर विकेट अच्छा खासा जाता है तो मिडल में आप लोग देख सकते हो बोलिंग फर्स में अल्मूस्ट दो विकेट जाता है और बोलिंग सेकेंड में और एक विकेट तो यह आप लोग ध्यान में रखिए अगर अगर आप देखोगे तो एक से 6 ओवर के बीच में थोड़ा सा कम रन देखने को मिलता है इसका एक रि आइन अल्मूस्ट 11 और 10 तो अच्छा काजा है तेन विक पेसर का जो विकेट है वो देख लेते हैं फर्स इनिंग में अल्मूस्ट फॉर पॉइंट टू विकेट जो है फर्स बोलर ने लिया है वही सेकेंड इनिंग में स्पेशन ने है 3.5 तो ज्यादा तर पेसर को ज्या बहुत मैनत से मनाई है आप लोगों के लिए तो वह एक बाद देख लेते हैं यह है एक बार एक मिनिट अच्छा यहां पे देखो यहां पे देखो यह वाला शीट देखोगे तो बहुत आपको यह वाला शीट एक बाद थोड़ा सा देख लीजिएगा अच्छा लगेगा यहां पे आप लोग इसली फाइंड आउट कर सकते हो कि 170 के उपर जब भी रन बना है तो वो रन चेज नहीं हुआ है यह जो टोटल टेबल है यह टेबल देखो के तो पता चल जाएगा यहां बोट पर भी राष दब्रात को मैच देखा जाए तो यहां पर आव निंग में इस India सब्सक्राइब करकाव रे जाया करके फाइदा नहीं है तो देन आपके पास जो है कॉम्बिनेशन एक दो कॉम्बिनेशन बना के रखा है वह देख लीजिएगा देखो विकेट कीपिंग से कॉन्वे एक एक करके यह डिसकसन बहुत इंपोर्टेंट है यह सुन लीजिएगा तो आपके लिए बेटर है क्योंकि ओवराल कॉम्बिनेशन मैं नहीं दिखाने जा रहा हूं बस जो कहूंगा वह सुनिएगा तो बहुत बढ़िया होगा आपके लिए तो यहां पे आप लोग देख सकते हो डेवन कॉनवे अगर एक विकेट कीपर के साथ जाना चाहते हो तो डेवन कॉनवे बेस्ट चॉइस है उसके बाद आपके पास उप्सन नहीं है सुबंगिल रितुराज गाईकवार कें विलियम सन अगर तीन बैसमन बाला जहां पे रूल है उस अप्लिकेशन में खेल रहे हो तो यहां पर आपको जड़ेजा हर्दिक पांडिया मोहिन अली और प्रिटोरियस यह मैं बता दूँगा तो यह है ड्रीम 11 में अगर आप चाहो तो ऐसा कुछ कॉम्बिनीशन बना सकते हो दिखा देते हैं कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा है वही यह सेफ जाने वाले कुछ ऐसा ही जाएंगे आपके बास जड़ेजा मैं क्या करूंगा वह मैं बता देंगा जड़ेजा बेंस्ट्रोक्स की जगा मोहिन अली पकड़ लो यहां पर बेंस्ट्रोक्स गलती से यह वाला स्क्रिंशोर आ गया लेना कितना सही होगा वह थोड़ा सा कुछनेबल है बट हाँ फिर भी सिर्फ बैटिंग के आधार पे बीड्रिम टेप का कैप्टेन बन सकते हैं इतना बड़ी आपको कुंग फु पांडिया जो है हर्दिक पांडिया यहां पर है यहां पर किसी को ड्रॉप करके आप चाह करें यहां पर समी को ब्रॉप करके भी आप चाहो तो महिनली को ले सकता है यह हो सकता है यहां पर बता दे शमी को अगर मल्टिपल्ल विकेंड मिलेगा थां अगर में हो जया दो में हो करेंगी पर यह दो करेंगे अर्दिक पांडिया आ सकते हैं क्योंकि इंटरनाशन में आ रहे हैं तो इसमें तो भाई क्याप्टेन है यहां पर इनका जो है CS का प्रिटोरियस डेथ में आ सकते हैं आपके पास दिपक्चार इनिशियल और में करेंगे 100% दिन कौन बाकी खेलता है सिंग अगर खेलते हैं इनिशियल ओवर में करते हुए दिखेंगे ठीक है यहां पर क्या कर सकते हो वह मैं बता दूंगा थोड़ी देर वेट करो ठीक है यहां पर यह कुछ प्लेयर है इनको लेकर मैं डिसकस करता हूं कब लेना है कब नहीं सीवीजी के बारे में बता दें नो डाउड हार्दिक पांदिया बेस्ट चॉइस है क्योंकि चार ओबर भाई बोलिंग करेंगे बैटिंग भी करेंगे उसके बाद अगर आपको क्याप की प्रेटोरियस को कर सकते हो क्योंकि डेथ में आँगे डिफ में विक जाने का चांसे भी है तो यह है यह चार जो आप्शन है बेस्ट आप्शन है अर्धिक पांदियार रशीद कान जडेजान प्रितोरियस चोटा सा बैटिंग से गंट्रिब्यूट करते हैं एन आपके पास एक और option है कॉनवे है काफी बढ़िया option है और इसको इनको बैक करते जाओ आपको जीएल मिनी जीएल जित्वाने वाले हैं ठीक है तेन कुछ और discussion कर लेते हैं इस combination के उपर मतलब कर लेते हैं इन दोनों में से कुछ एक बात मैं बोलना चाहूंगा रितुराज गायकवार्ड बैक मतलब इनका head to head matches में दो match में इन्होंने 50 किया है बट उस वक्ते अप्रेंड धोनी नहीं थे अला फॉर्स में तो नहीं थे या नहीं वो याद नहीं आ रहा है तो रितुराज गायकवार्ड जो है अगर आप लास्ट दो सीजन देखोगे इनीशियल मैच में यह फ्लॉप जाते हैं उस कंडिक्शन में ग्रैंड लिग में आप रिस्क इनके उपन ले सकते हो सुनने में और लगेगा वह रिस्क आप इनीशियल मैचस में कंसिस्टेंटली फ्लॉप होने का इनका रिकॉर्ड है और काफी लंबा रिकॉर्ड है इस बार नहीं हुआ तो अलग बात है बट हाँ आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जाने के चांसे बैटिंग फर्ट्स ठीक है बट इन्होंने बैटिंग फर्ट्स मे कोई ओपेनर को लेके ही जाएंगे तो चाहर को अगर रख रहे हो अगर लग रहा है कि इनीशियल ओवर में विकेट जाएगा तो इस गिल के उपर रिस्क ले सकते हो अपर बैटिंग फर्स तो यह दो जो बैट्समन है इन दोनों को जो कि लोग जानना चाहते है हाई सेलेक मैं उनको रखता हूँ एक मेरे को सेफ लगता है कि चालीस रन अराम से बना देंगे कैचेश भी पकड़ लेते हैं मुझे काफी अच्छा लगता है लास्ट सिजन खराब गया था बड़ काफी कंसिस्टनली रन्स करते हैं तो यह भी अच्छा खासा उप्शन है याद रख के रखा यह तीम मत समझना कि यह टीम है टीम मत समझना यह डिसकस करने के लिए है मजोनी अगर अगर मैथ्यू हाँ यहां पर आप एक काम कर सकते हो मैथ्यू वेड को ले सकते हो जिनको लेके मैं भी एक अधा कॉमिनेशन मनाओंगा अगर गिल को डॉप करते हूँ उस मतलब 11 बर्ल में 20 रन ही मारेंगे हाँ विकेट कीपिंग में अभी भी धोनी जो है वो एक डिफरेंस क्रियेट कर सकते हैं सिर्फ विकेट कीपिंग से यह वो प्लेयर है जो कि 30 पॉइंट दे सकते हैं अगर 20 रन बना दे वो काफी है तो अगर आपको लग रहा है कि कोई भी विकेट की पर नहीं चलेगा फिर जाके लेना वरना धोनी जो है आपको बताया वसली चेजिंग के टाइम पर इनका अच्छा खासा नौक है लेकिन क्या वह दोहराएंगे वह एक बहुत जादा सबस्ट्टिडूट प्लेयर का नहां पर अगर खेलते हैं इंके उपर नजार रखेगा आपको एक या दो वो जी एल में बहुत बढ़िया रैंक लाने में मदद करेंगे बेन स्टोक्स रोटेटेंग लिस्ट में रखो क्योंकि आइधर यह अगर हाइस पॉइंट नहीं देते हैं तो इनको टीम में रखने का फाइदा नहीं है तो तेवटिया अराम से प्रोमोट हो सकते हैं जब यह लास्ट येर एक दो वर में साथ तीन या चार विकेड लेके गए थे पूरा मैच मेरा बहुत बढ़िया जा रहा था पैदावे एक बात मेरे को याद आया यह के एंड गुजरात का जो सेकेंड मैच वा था वहां पर वह जॉर्डन भाई साब ने चार वहर में 59 दिया था यहां पर उस सीजन में मेरा मतलब हो अगर एक भी ले ले लेते तो मैं सीजन का सेकेंड एक मैच होता जहां पर मावी खिलता है फिर वी मैं बहुत ज़्यादा इंट्रस्टेड नहीं हूँ यहां पर मुझे अगर पूछ ओड़ अपनेर बेर को थोड़ा सा लेना चाहूंगा इन ग्यारा प्लेयर्स मैं से जा हो सकते हैं या ऑडियंच और थोड़ा सा इंट्थिनना में तो फूराआ सा इंट्रेस्टे रों सुधर्शन में अगेन शाहा खेलते हैं या नहीं वह देख के ही डिशन लूंगा तब जाके शाहा अगर नहीं कहलेंगे तब जाके इनका फॉर्स दाउन पर आने के चांसस है उस कंडिशन में मैं जो है उपन करना चाहिए तो यह है आपका जो वह प्लेयर्स जो की आप जो कोई आपको पसंदाब ले सकते हो बट नॉर्मली मैं बहुत ज्यादा रिस्क इस मैच में नहीं लूंगा 300 मेंबर तक आप चाहो तो जो मैंने कहा है उससे साब से आप खेल सकते हो आगेस कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो अगर यह अनलिस आपको अच्छा लगा हो त खेल तो प्रीज लाइक कर दो ग्मेंट कर दो शेयर कर दो और सबस्क्राइब जरूर कर देना अथ कि एए धिया पेड टीम लेनी की जरूरा नहीं कोई पैस तीम मतलब को यह अकर गगर ड़िए जीत सकता तो उसे पाड़ित देनी की जरूरत में पढ़ता था तो थैंक क्य लव यू अल और ऐसे ही सपोर्ट बनाके रखिए फिट जाके यह वीडियो करने में मज़ा आएगा तो थैंक यू गाइस किप सपोर्टिंग किप सच्टिंग लव यू अल